बीटिंग दे रिट्रीट कारिकरम को गंदतंत्र दिवस मारो का ही हिस्सा माना जाता आर्थिक तंगी से जूज रहे पश्चिमेशिया के देश लेबनान में लागू लॉकडाउन का विरोज जारी है वहां कोरोना के खत्रे की वज़ा से लगाई गई पाबंदियों और लॉकडाउन खत्म करने की मांग दिनो दिन बढ़ती जा रही है और अब लोग लॉकडाउन के खिलाफ हिंसा करने से भी नहीं चूक रहे त्रिपोली में रात के अंधेरे में सरकों पर उत्रे बड़ी संख्या में लोगों ने वहां आगजनी की कई लोगों ने वहां तैनाज सुरक्षा बल को भी अपना निशाना बनाया लगातर हो रही पत्थरबाजी से बचने के लिए सुरक्षा बल को बखतरबंद गारियों को सड़कों पर उतारना पड़ा साथ ही हिंसा करने वालों को खधेरने के लिए आंसू गैस के गोले दागे आलम ये है कि हिंसक प्रदशनों की आग में जल रहा त्रिपोली शहर एक चावनी में तब्दील हो गया गुजराद के सूरत से दिल दहला देने वाली तस्वीरें सामने आई जहां एक केमिकल फैक्टरी में भीशन आग लग गई और इस हादसे में वो पूरी तरह बरबाद होगी या आग कैसे लगी इसकी वज़े अभी साफ नहीं हो पाई है लेकिन जो तस्वीरें सामने आई उसने लोगों को दहशत से भर दिया हादसे के बाद पूरी फैक्टरी लप्तों में घरी नजर आई वहां बड़े पैमाने पर कागस भरा था जो आग से धतक रहा था पैक्टरी के चानों तरफ से धूएं का घुबार भी उठता दिखा आग बड़ी थी और इसलिए उसे बुझाने के लिए दमकल की लगभग दस गाड़ियों का इस्तमाल किया गया सामने आई तस्वीर में एक दमकल कर्मी हाइड्रॉलिक क्रेन के जरीए पानी की बोचार करता दिखा दिली में इस्राइल के दूतवास के पास हुए धमाके के बाद राजिस्तान के पुशकर में सुरक्षा बढ़ा दी गई है पुशकर में इस्राइल परियटकों के धर्मस्तल खबाद हाउस के बाहर पहले से ही पुलिस कर्मी तैनाथ है पुशकर के थाना दिकारी ने खबाद हाउस और उसके आसपास के इलाकों का दौरा कर सुरक्षा का जायजा लिया कोरोना की वज़ा से इसराइल के परेटक वहाँ नहीं पहुंच रहे बावजूद इसके आरेस के जवान बंकर बनाकर 24 घंटे खबाद हाउस की सुरक्षा में तैनात है दक्षिन अमरी की देश पिरू में करोना के फिर सिर उठाने के बाद महां दोबारा लॉकडाउन लगाने का फैसला किया गया तो लोग बागी हो उन्होंने सरकार के खिलाफ ही मुर्चा खुल दिया पिरू की राजधानी लीमा और नौ दूसरे इलाकों में 31 जनवरी से दो हपते का लॉकडाउन लगाने का एलान किया गया है लेगिन लोगों को ये मनजूर नहीं इसलिए वो सड़कों पर उतर आए और सरकार के फर्मान के खिलाफ जोड़ जोड़ से नारे लगाने लगे हाथों में बैनर तख्तियां और पिरू के एक बड़े घंडे को थामे प्रदर्शन कारी शेहर के अलग अलग इलापों से गुजरे कुछ लोग तो अपने बच्चों तक को प्रदर्शन में लेकर पहुँचे असल में कोरोना के मामले बढ़ने की वज़े से पिरू में अस्पितालों के हालत खराब हो चुकी है ऐसे में उनका बोज़ कम करने के लिए सरकार ने दोबारा सक्त लोगडाउन लगाने का फैसला किया लेकिन लोगों का घुस्सा इस बात पर फुटा कि पिछली बार जब लोगडाउन लगा था तो उनके खाने के लाले पढ़ गए वो उससे ही अभीता गुबर नहीं पाए कि दूसरे लोगडाउन का एलान कर दिया गया लोगों का तो यहां तक कहना है कि कोरोना तो ने बाद में मारेगा लेकिन उससे पहले लोगडाउन उन्हें भुक्मरी के गगार पर पहुँचा देगा एक फरवरी को बजट पेश होना है उससे पहले आज प्रधान मंत्री मोधी सभी दलो के साथ बैठक करेंगे प्रधान मंत्री मोधी सुभा साड़े ग्यारा बज़े वीडियो कॉन्फरेंसिंग से बैठक को संबोधित करेंगे तो वहीं इस बैठक के बाद NDA के सहयोगी दलो की बैठक भी होगी दोपहर साड़े तीन बज़े NDA के दलो की होने वाली इस बैठक में प्रधान मंत्री मोधी भी मौधी भी मौजूद रहेंगे लंबे इंतजार के बाद मुंबई में अगले महीने से सभी लोग लोकल ट्रेनों में सफर कर सकेंगे News 18 के दिवाकर सिंग की रिपोर्ट है कि एक फरवरी से मुंबई की लोकल ट्रेनों में आम लोग भी कुछ पाबंदियों के साथ यात्रा कर सकेंगे हाला कि पहले की तरह दिन के किसी भी वक्त आम लोगों को लोकल ट्रेनों में सफर करने की इजाज़त नहीं मिलेगी रेल मंत्री प्यूश गोल ने ट्वीट के जरीए जानकारी दी कि दिन की पहली ट्रेन से सुबह साथ बजे तक आम लोग लोकल ट्रेनों में सफर कर पाएंगे उसके बाद दोपेर 12 से शाम 4 बजे तक आम लोग लोकल ट्रेनों से एक जगा से दुसरी जगा जा सकेंगे और फिर रात 9 बजे से आखरी के ट्रेन पर पठ्रियों पर दोड़ने तक वो लोकल ट्रेनों में सफर की सुविधा का लुथ उठा सकेंगे सफर के दौरान लोगों को करोना के नियमों का ध्यान रखना ज़रूरी होगा कोलकता के अपोलो अस्पताल में भरती सौरव गांगूली की तबियत में सुधार हो रहा है और वो क्रिटिकल केर यूनिट से बाहर आ गए है आला कि अस्पताल में अब भी उनका इलाज जारी रहेगा दो दिन पहले उन्हें सीने में तकलीफ के बाद वहां भरती करवाया गया था बजट सत्र पर लोकसभा ध्यक्ष ओम बिड़ला ने सभी दलों के साथ एक बैठक की इस बैठक के बाद ओम बिड़ला ने बताया कि सभी दलों ने सदन की कारवाही में सयोग करने की बात कही है सुप्रीम कोट ने आगरा में ताज महल के पास के 4000 पेड़ों को शर्तों के साथ काटने की मंदूरी दे दी ये पेड मतुरा से जहांसी तक रेल लाइन विछाने के लिए काटे जाएंगे सेद मुश्ताक अली टी 20 टोफी में तमिलनाड की टीम फाइनल में पहुँच गई उसने पहले सेमी फाइनल मैच में राजिस्थान को साथ विकेट से हरा दिया दिली में इस्राइली दूतावास के पास ब्लाश्ट के बाद सुरक्षे अजंसिया आलट हो गई है धमाके के बाद अयोधिया समेट पूरे उत्तर प्रदेश में अलट जारी किया गया है महाकुंब को देखते हुए हरिद्वार में भी अलट जारी किया गया है योगी आदितनाथ में प्रदेश में सतरक्ता बरतने के आदेश दिये योगी ने सभी जिलादिकारियों, वरिष्ट पुलिस अधिक्षकों और पुलिस आयुक्तों को अपने अपने जिले के प्रमुख स्थानों, धार्मिक स्थलों और पूरी समवेदन शील जगहों पर नज़र रखने के निर्देश दिये हैं और इसके साथ ही पुलिस को गश्ट बढ़ाने के निर्देश भी दिये गए हैं पश्चि मंगाल के बीर भूम से हैरान कर देने वाली तस्वीने सामने आई जहां किसी बात पर विवाद के बाद दो गावों के लोग सडकों पर उतराये और जम कर तोड़फोड की बताया गया कि इस जड़प में चार लोग घायल भी हो गए और जो वीडियो सामने आया उसमें सडक पर जगा जगा आगजनी होती दिखी वीडियो में साब दिखा कि सडक पर टायर जल रहे थे और लोगों की भीड महां मजमा लगाए थी और इन सब में सबसे ज़्यादा मुसीबत सडक से गुजर रहे लोगों को उठानी पड़ी क्योंकि सडक पर आगजनी की वज़े से वहां लंबा जैम लग गया और लोग कई घंटों तक फसे रहे यह अंगामा काफी देर तक चलता रहा जिसके बाद पुलिस वहां पहुंची और हालात काबू में की गए मुंबई वालों को बहुत जल दो नए रूटों पर मेट्रों की सुविधा मिल सकती है मुंबई मेट्रों के लिए देश में ही बने कोच मुंबई पहुंच चुके हैं जिनका महराश के मुख्यमंत्री उदब ठाकरे ने उदगातन किया खबर है कि इसी साल मई तक मुंबई के दो नए रूट पर मेट्रों की शुरुवात हो जाएगी और उन रूट पर ये मेट्रो चलाई जाएगी पहला रूट डियन नगर से दहिसर और दूसरा दहिसर से अंधेरी तक का होगा मार्च तक दोनों रूट पर मेट्रों का ट्रायल भी शुरू हो जाएगा मेट्रों के जो नए कोच मुंबई पहुंचे हैं उनकी खासियत ये है कि वो बिना ड्रायवर के पट्रियों पर दौडेंगे दो नए रूट शुरू होने से मुंबई की लोकल ट्रेनों में लगने वाली भीड में कमी आने की संभावना भी है इसे में मेने से शुरू किया जाएगा कुल 35 किलो मिटर की ये मेट्रों की जो दूसरी लाइन है ये बनने जा रही है जिसका फायदा करीब 13 लाक प्रवासियों को मिलेगा लॉकडाउन के दोरान मुंबई में अपराद की घटाओं में भारी कमी दर्श की गई न्यूस एचीन की श्रेया दूबी की रिपोर्ट है कि 2019 के मुकाबले 2020 में मुंबई में अपराद की घटाओं में 47 प्तिशत की कमी आई इस दौरान हत्या चोरी और लूट समेथ सभी अपराद कम हुए और इसमें सबसे जादा गिरावट लॉकडाउन के शुरुवाती महीनों यानी 2019 के अपरेल और मई महीने में दर्श की गई इसकी सबसे बड़ी वज़े थी लॉकडाउन के दौरान लोगों का घर पर मौजूद रहना आनकी लॉकडाउन तोडने का अपराद मौंबई के लोगों ने खुब किया और कुल 51,000 अपराद की घट्नाओं में लॉकडाउन तोडने के 29,000 मामले सामने आई यह आंकड़े मौंबई पुलिस की ओर से जारी किये गए राजिस्थान के अजमेर में एक पेट्रोल पंप में आग लगने से दो लोगों की मौत हो गई जब कि कई लोग घायल हो गए आग कैसे लगी इसकी जानकारी सामने नहीं आई लेकिन वहां से जो तस्वीरे सामने आई उसमें पेट्रोल पंप से तेज लपते उठती हुई दिखाई दी पेट्रोल पंप में उस वक्त काफी मात्रा में डीजल और पेट्रोल रखा हुआ था ऐसे में वहां आग लगते ही सब के हाथ पैर फूल गए आनन फानन में दमकल की कई गारियां वहां पहुची और आग बुझाने की कोशिश शुरू की इस घरता में दो लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग बुरी तरह से जुलस गए जिनने अस्पताल में भरती करवाया गया राजिस्थान के अजमेर में एक पेट्रोल पंप में आग लगने से दो लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल हो गई आग कैसे लगी इसकी जानकारी सामने नहीं आई लेकिन वहां से जो तस्वीरे सामने आई उनमें पेट्रोल पंप से तेज लप्टे उठती दिखाई दी पेट्रोल पंपे उस वक्त काफी मात्रा में डीजल और पेट्रोल रखा था ऐसे महां आग लगते ही सब के हाथ पैर फूल गए आनन फारन में दमकल की गाडियां वहां पहुंची और आग बुझाने की कोशिश शुरू की इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग बुरी तरा जुलस गए जिन्हें अस्पताल में भरती कराया गया थाइलंड के कोव फैगन में कोरोना नियमों को तोड़कर पाटी करने के लिए करीब 90 विदेशियों को गिरफतार कर लिया गया पुलिस को एक बार में वो रही इस पाटी की खुफया जानकारी मिली थी जिसके बाद उन्होंने च्छापा मारा और वहां से सभी लोगों को पकड़कर पुलिस टेशन ले आई आरोप है कि बार में सभी लोग कोरोना नियमों को तोड़कर पाटी कर रहे थे सामना आए वीडियो में वो सभी नाच गाने और नशे में डूबे दिखे उन्होंने नाम के लिए मूपर मास्क जरूर लगाया था लेकिन उनके बीच बिल्कुल भी सोशल डिस्टेंसिंग नहीं थी हाला कि पुलिस के हत्ते चरने के बाद उन लोगों ने अपनी गलती मानी खबर है कि ट्रैक्टर रैली हिंसा मामले में दिल्ली पुलिस ने जांच तेज करते हुए कुछ आरोपियों की पहचान कर ली है पुलिस के बीपक विष्ट की रिपोर्ट है कि हिंसा के लिए जिम्मेदार छे संदिग्दों की फुटेज पुलिस के हाथ लगी है जिसके आधार पर हिंसा भढ़काने में इनकी एहम भुमी का सामने आ रही है साथ ही पुलिस गंतंत्र दिवस परेड में लगाये गए कैमरों की फुटेज की मदद से भी उपद्रवियों की पहचान में जुटी है जबकि पुलिस को अब तक हिंसा से जुड़े 200 से ज़ादा वीडियो मिल चुके इतना ही नहीं खबर है कि किसान अंदोलन के दौरान बने वाटसाप ग्रूप की जाँच भी शुरू कर दी गए क्योंकि शुरुआती जाँच में ये सामने आया कि इन ग्रूप के जरीए ही किसान अंदोलनों को भढ़काने का काम किया गया इसके लावा दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के रेडार पर एक हजार से जादा खालिस्तान के समर्थन वाले ट्विटर हैंडल है महराष्ट के पूर्व सीम देवेंद्र पंडवीस ने आयोध्या में राम मंदिर बनाने के लिए एक लाग का चंदा दिया करनाटक से सीमा विवाद पर महराष्ट सरकार आकरामक हो गई उसकी ओर से एक डॉक्यमेंटरी फिल्म जारी करके ये दावा किया गया कि करनाटक का वो हिस्सा महराष्ट का है जहां मराठी भाष़ा बोली जाती है बीजेपी भी इसके पक्ष में दिखी लेकिन उसने कॉंग्रेस की बात करके शिवसेना को आगहा कर दिया उन्होंने ही मुंबई को अलग करने का प्रयास किया था सुप्रीम कोट ने हैदराबाद एंकाउंटर मामले की जांच कर रहे आयोक को छे महिने का समय दे दिया नवंबर 2019 में हैदराबाद की डॉक्टर के गैंगरेप और हत्या के मामले में चार आरोपी गिरफतार किये गए थी इसके बाद दिसंबर 2019 में पुलिस ने धावा किया कि भागते समय ये सभी आरोपी एंकाउंटर में मारे गए इसी एंकाउंटर पर सुप्रीम कोट ने ये जांचायोक बनाया था बारतिय महिला ओकी टीम को दूसरे मैच में भी मेजवान आजंटीना ने दो शुन्य से हरा दिया इस तरह चार मैचों की इस सीरीज में भारतिय टीम शुन्य दो से पीछे हो गई बंगलूरू में कगली बुरा इलाके से हरान करने वाली तस्वीरे सामने आई हैं घटना की जानकारी मिलने के बाद दमकल बारा गाडियां वहाँ पर पहुँची और फ्राक्टरी के जल रहे हिस्सों पर पानी की बोचार शुरू कर दी बताया गया कि लप्तों ने वहाँ बड़े पैमाने पर मौजूद अगरबत्ती और उसे बनाने वाले सामान को अपनी चपेट में ले लिया जिसकी वज़ा से आग और भीशन हो गई इस हाथसे में लाखों रुपयों का नुकसान हो गया लेबनान में लॉकडाउन के विरोध में जारी प्रदर्शन हिंसक हो गया जिसके बाद महां सेना उतारनी पड़ी लेबनान पहले ही बधाली से जूज रहा है इसे में जब करोना की वज़े से लागू पाबंदियों को और बढ़ाया गया तो लोगों का सब्र जवाब दे गया और गुसाय लोग हिंसा पर उतराए प्रिपोली में लोगों ने जम कर आग जनी की एक सरकारी दप्तर को भी फूंक दिया गया जब तक दमकल की गाड़ियां सुरक्षाबल के लोग पहुँचते आग ने पूरी इमारत को अपनी चपेट में ले लिया वहाँ से भीषण लप्टें उठती दिखाई दे बाद में किसी तरह आग को बुझाया गया हिंसा पर उतारू प्रदर्शन कारियों को जब रोकने की कोशिश की गई तो वो और भड़क गया सुरक्षाबल पर पत्राव शुरू कर दिया प्रदर्शन कारियों ने कूडे दानों में आग लगाकर वहां के रास्तों को भी बंद करने की कोशिश की इस दौरान जम कर नारे बाजी भी की गई सुरक्षबल ने भीड को खदेडने के लिए जम कर आंसू गैस के गोले दागे लेकिन हालात इतने खराब हुए कि आखिरकार सेना को उतरना पड़ा सामने आई तस्वीरों में सेना की कई बखतरबंद गाड़ियां शहर के चक्कर लगाती नज़र आई पश्यमंगाल की दारजुलिंग से दहशत से भर देने वाली तस्वीरे सामने आई है उन दोनों से ही तेज लप्टे उड़ती हुई दिखाई दी यहाथसा एक पुल पर हुआ जिसकी वज़ा से वहां काफी देर तक ट्राफिक भी ठप रहा बाद में पुलिस वहां पहुँची और गारियों को हटा कर ट्राफिक खुलवाया ताइवान को हड़पने की साजिश में जुटा चीन अब उसे खुले आम जंग की धंकी दे रहा है ब्रिटन के अखबार जेली एक्सपेस की रिपॉर्ट है कि ताइवान के तेवरों से बुखलाए चीन ने उसे जंग की खुली धंकी दे डाली है चीन के विदेश मंतराले ने दो टूक कहा कि ताइवान चीन का हिस्सा है और अगर वो आजादी की जिद्व पर अड़ा रहा तो इसकी कीमत जंग होगी चीन पहले भी कई बार ताइवान को फौजी कारवाई कर खबजे की चितावनी दे चुका है यही नहीं पिछले कुछ वक्त से चीन के लड़ाकू विमान लगातार ताइवान की सीमा में घुसपैट कर रहा है लेकिन चीन की इन गीदर भख्कियों से डरने के बजाए ताइवान भी अपने अपना दमगम दिखा रहा आज से शिरू होने वाले आमरण अंचन को समात से भी अन्ना हजारे ने वापस ले लिया है किसानों के अधिकारों से जुड़ी 15 मांगो पर केंदर सरकार ने उन्हें कदम उठाने का भरोसा दिया जिसके लिए क्रिशी राज्यमंत्री के लाज चौधरी और महराश्ट के पूर्वसियम दिवेंद्र फड़नवीस अन्ना हजारे से मिलने पहुंचे ये जो पेंदर सरकार ने निरने लेया और पंधरा मुद्धों पर जो काम करने के लिए जो तई किया है इसके कारण मैं कल का अंशन स्तगित किया है गुजराद का केवडिया रेलवे स्टेशन देश का पहला ग्रीन स्टेशन बन गया खास बात ये कि अभी इसे बनाने का काम जारी है जिसके इसी साल मार्च में खत्मोने की उम्मीद है और इस बीच उसे ग्रीन स्टेशन का तमगा भी मिल गया क्योंकि इस स्टेशन पर ऐसी कई खुमिया है जो देश के दूसरे रेलवे स्टेशनों पर अभी मौजूद नहीं है जिनमें पानी को बचाने के उपाए और सोलब प्राट जैसी तमाम सुविधाएं शामिल है रेलवे ने दावा किया कि 65 करोड की लागज से बन रहा है इस स्टेशन का ज्यादा तर काम वक्त से पहले ही पूरा कर लिया गया इस स्टेशन की खुबसूरती में चार चान लगाने के लिए देश के पहले ग्रेबंतरी सरदार वल्लब भाई पटेल की 182 मीटर उंची प्रतिमा स्टैच्व अफ यूनिटी जैसी 12 पीट की एक मूर्ती भी वहां लगाए गई गजिस्तान के अजमेर में पेट्रोल पंप में आग लगने से दो लोगों की मौत हो गई इस हाथसे में साथ लोग गंभी रुप से जुलस गए जिन्हें अस्पताल में भरती करवाया गया अजमेर के आदर्श नगर इलाके में पेट्रोल भरते समय धमाका हुआ और आग लग गई सुचना मिलते ही दमकल की गारियां मौके पर पहुँची और आग बुझाने में जुट गई फिलाल पुलिस ने हाथसे की जांच शुरू कर दी है अजमेर के परवत्पुरा बाइपास में जिस तरीके से एक पेट्रोल पंपर आग लगने से बड़ा हस्ता हुआ है उसके बाद में काफी लोग इस हास्ते का शिकार हुए हैं हम इस वक्त अजमेर के जेलन अस्पताल में मौजूद है यहां पर आप देख सकते हैं आपात कालिल वार्ड वहां पर जो इस हास्ते में हतायत हुए थे उनका इलाद चल रहा है तमाम जो जिला प्रशासन के अधिकारी हैं वह यहां पर पहुंच चुके हैं जिला कलेक्टर प्रकास राजपुर ही कमारे साथ हैं उनसे बात कर लेंगा है सर किस तरीके का हास्ता पाकिस्तान के सिंद प्रांथ के गवर्नर की सरकारी गाड़ी में कुट्टे के घूमने का वीडियो वाइरल होने के बाद वहां की सियासत गर्मा गे इस वीडियो को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक निता ने अपने ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट किया जिसमें गवर्नर की सरकारी गाड़ी उनके कुट्टे को सहर कराती नजर आई यही नहीं कुट्टे की सुरक्षा के लिए पुलिस की एक गाड़ी भी उसके साथ चलती देखी इस गाड़ी में कई हत्यार मंद पुलिस वाले सवार थे इस वीडियो के सामने आते ही गवर्नर सवालों के घेरे में आ गए लेकिन खुद को घिरता देख रोने इसे विपक्षियों की साज़िश बता दिया हाला कि वीडियो बनाने वाले ने दावा किया कि गाड़ी में कुत्ते के सवा कोई और मौजूद नहीं था और सिर्फ उसे घूमने के लिए ही गुवाने के लिए ही गवर्नर की सरकारी गाड़ी का इस्तमाल किया गया